लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ मैं मॉस्को बिल्फुल नहीं आने वाला था पहले पुलिस कंप्लेन करना उसके बाद इसको खोजना ठीक है मुझे मिला भी और मैं बता नहीं सकता हूं यहां भी करफशन चलता है तो प्लीज केरफुली इसको आप सही सरकना पहली बार मैंने टूरिस वीजा पे बैंक अकाउंट खोला है वो भी रश्या में है मैं हूँ प्रैवलिंग हिंदी आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में और सबसे पहले मैं आपको यह बता दूँ कि यह मॉस्को में मेरा दूसरा दिन है और मैं पहले दिन आया था तो म मुझे सबसे पहले वह काम करना है जिस काम के लिए मैं मॉस्को आया हूँ मुझे इमिगेशन ओपिस जाना पड़ेगा तो यहां से दो किलो मीटर है तो मैं वही जा रहा हूँ लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बतातू मैं मॉस्को बिल्कुल नहीं आने वाला था यू तो आपको यह बता दू कोई भी आ रहा है इंडिया से या किसी भी कंट्री में आप जा रहे हो तो वहां का जो भी डोकुमेंट रहता है सही सरकना वो मेरी गल्तिती हिरा गया इसमें मैं किसी को ब्लेम नहीं कर सकता हूँ लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ कि आपके साथ तो मैंने वीडियो वगर कुछ भी नहीं बनाया क्योंकि मेरा मैन कार्ट जो है वो बहुत important है इतनी परिशानी चल रहे हैं सिर्फ वह स्लिप की वज़े से इतना परिशानी है यह था वाकी ऑफिस जो के मॉस्को में है और इन्हों ने अभी एड्रेस दिया है मैप में डालके बुला तीन किलोमेटर है तो जा रहा हूं देखता हूं क्या होगा बहुत परिशानी चला या यहां करके है अभी यहां आया हूं तो यह लोग बोले लंच है आदे घंटे वेट करो उसके बाद टोकन देंगे फिर लाइन लगेगा मुझे पता नहीं एक्जेक्ली मिलेगा या नहीं मिलेगा या बहुत टेंशन लग रहा है क्योंकि काड एक्जिट में काम आएगा और फोटो में है मेरे पास वो मैंने ब्लॉग किया तो वह बोल रहे किसमें समझ में नहीं आरा हूं फिर मैं यहां आया ओपीस गुमने के बाद तो यह लँटक के बाद देखता हूं क्या हो तो ठोटा मैं भी थोड़ा फिरी हो जाहूं यह है लोकेशन किसी को भी कोई प्रॉ जुरण पर बैंने सकता हूं कितना मैंने तक JULi आपको नहीं बता सकता हूं मैं दो दिन किसी को पता है है यह हैं दिल से बता रहा हूं देख लो यह, यह दूसरा मुझे मिला है है। और मैं बता नहीं सकता हूं यहां भी corruption चलता है तो please carefully इसको आप सही से रखना आप सबसे मेरी बिंती है अगर कोई video को देख रहा है तो एक बर नहीं दस बर देखो रशी आने से पहले इसको सही से रखना please तो यह जो जहला हूं मैंने चाहता हूं कि मेरा भाई लोग कोई भी और मैं बैंक जाके आपको बताता हूं वहां क्या-क्या डोकुमेंट चीए नहीं चीए कितना पैसा लगेगा नहीं लगेगा क्योंकि इंडियन कार्ड यहां वर्क नहीं कर रहा है तो फाइनली आचुका हूं बैंक के पास जो के एक किलोमेटर दूर था और यह बैंक है य नहीं हो तो मैं केमरा रख देता हूं अट जातों मेंक में अकाउंट को ने है हो गया अकाउंट अपन आप डिपोजट कर रहे हैं कि येज येज एंटर गभी पीन प्लीज जाके लगवग 35-40 मिनिट में अकाउंट अपन हो गया और अकाउंट अपन होने के बाद मैंने डिपोजिट किया लगवग वाई 7000 रुबल और देख सकते आप यह है मैं आपको दिखाता हूँ यह है मेरा काड यह है मेरा काड बैंक का और मैंने डिपोजिट किया यह वाला अज दिखाता हूं मैं आपको और यह रहा बैंक का जैसे खाता होता नहीं है और बाकी मैं घर चलके आपको पुरा डिटेल्स में बताता हूं अच्छा था याद सिंपल था पहली बार मैंने टूरिस वीजा पर बैंक अकाउंट खोला है वो भी रशिया में तो कैसे खोलना है वह पॉसिबल हुआ क्योंके लॉकल का यहां एड्रेस था जो मेरे होस्ते उन्होंने एड्रेस दिया और उनका नंबर था कॉंटेक्ट तो उनसे बात किया बोला यह यह बंदा है मेरे पास रह रह रहा है तो दूसरी ओपीस फिर तीसरी ओपीस फिर पुली स्टेशन फिर फाइनली जाके मैं वहां पहुंचा तो मुझे वह कार्ड मिला लगभग एक लेड़ घंटा वेट करना पड़ा साम हो गया तो उसकी वज़े से मुझे बहुत प्रॉब्लम हुआ और मैंने चाहतों कोई आके आप प्रॉब्लम फेस करें उस इम्रिगेशन काट की वैसे तो आप लोग से यही कहना है कि जो भी आ रहा है कहीं से भी आ रहा है किसी भी बॉर्डर से आ रहा है या बाइयर उसको संभाल करना बहुत काम की चीज़ है और दूसरी बात मैंने बैंक अकांट उपन किया है त पहले मैं दिखा देता हूं इसा काड रहेगा वह संग संग यह काड आपको मिल जाएगा लगबख 40-45 मिनिट लगा अकाउंट खुल गया अब डॉक्मेंट पर आते हैं तो डॉक्मेंट उसके लिए आपको चाहिए आपका वीजा है ठीक है आपका वीजा आपका पासपोर आपको यहां का लॉकल नंबर और यहां का किसी का लॉकल का इड्रेस चाहिए ईजी हो जाता खुलने में बाकि पता नहीं मुझे बिना लॉकल अडरेस पुलता होगा लेकिन यह मेरा पासपोर्ड़ वीजा चैक और मेरा मोबाइल नंबर लॉकल और जिखा आर दिखाया ए तो उसके पर टाइम रहता नहीं है तो वो आएंगे तो मैं उसे इंटर्डूस करोंगा फिर जाके इस बोलो का एंड होगा उनसे मिलाने के बाद मेरे होस्ट आचोके हैं बहुत बीजी रहते हैं चाश्टिंग आश्टिंग अगरा करते हैं तो उनमें बीजी रहते हैं यह है इगोर भाई थेंक यू सो मुझ कुछ यह वेलकुम और यह बहुत अच्छे हैं मतलब रोष्ट हो तो इनके जैसा थैंक यह बहुत लबली परसने हैं यह हर चीज मेरी हेल्प किया है मुझे बैंक का पुछी है वहर चीज में जैसे मेरा वो काड़ का तक गया तो इनोंने कॉल करके बात किया था था थैंक यू सो हुआ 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 है